brij's rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं करेला और आलू का भुजिया बनाने वाली हूँ और ये karela aloo ka bhujiya बहुत ही tasty लगती है। इसके लिए मैंने यूज़ किया है
लहसुन का पेस्ट लेंगे, आधा चम्मच पेस्ट लेंगे या इसे क्रश कर लेंगे। और 1 चम्मच इसमें सरसों का पेस्ट है, पीला सरसों का पेस्ट है। चाहे तो हम इसमें काला सरसों का भी पेस्ट यूज कर सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच काला राई है, फोरन के लिए है। और आधा चम्मच इसमें हम हल्दी का यूज़ किए हैं और आधा छोटा चम्मच इसमें काली मिर्च पाउडर है। नमक स्वाद के अनुसार यूज़ करेंगे। सरसों तेल है और 2 चुटकी हींग का यूज़ किए।
2 हरी मिर्ची है और इसे हम बाद में काट करके डाल देंगे, चीर कर डाल देंगे। और 5 करेले का यूज़ किए हैं। 4 करेले मैं काट ली हूँ और एक करेला रख ली थी कि इसे हम कैसे इसके छिलके निकालेंगे, इसलिए मैं एक करेला रख ली थी। इस तरह से इसके ऊपर के छिलके निकाल लेंगे, चाहे पीलर से निकालेंगे या चाकू से निकालेंगे। इसमें मैंने बहुत बड़े करेले यूज़ नहीं किए हैं, छोटे करेले यूज़ किए हैं। तो इस तरह से लंबे लंबे आकार के काट लेंगे। कटिंग हम अपने मनपसंद करेंगे। और आलू मैंने 3 यूज़ किया है, इसको भी हम लंबे आकार का काट लेंगे। हम जैसा करेला काटेंगे वैसे ही आलू को भी काट लेंगे। और आलू और एक करेला कट चुका है, ऐसे हम धो लेंगे। धोने से पहले हम करेले में थोड़ा नमक डाल देते हैं, इसका कड़वापन निकालने के लिए। नमक डालने से इसका कड़वा निकल जाएगा। और इस तरह से करेला और नमक को हम मिला लेंगे और 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम धोएंगे। आलू और करेला धुल गया है। करेला को 3 से 4 पानी अच्छा से धोना है। उसके बाद हम कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें 3 बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें हम कटे हुए करेले डाल देंगे और इसे फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और 3 मिनट लग गया है इसे फ्राई करने में और इस तरह से ब्राउन हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और अब हम इसमें aloo fry कर लेंगे। इसमें और तेल डाल दिए हैं थोड़ा सा, ताकि aloo fry हो जाए। सरसों का तेल में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है सब्जी बनाने से, इसलिए मैं इसमें सरसों का तेल यूज़ की। चाहे तो कोई भी एडिबल ऑयल का यूज कर सकते हैं। और आलू को भी हम करेले जैसा ही फ्राई कर लेंगे, लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और लगातार इसको हम 3 मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे।
इस तरह से देखिए फ्राई हो चुका है और ये गल जाता, फ्राई करते करते ही आलू और करेला गल जाता है, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें। और इसे भी हम निकाल लेते हैं। और इसमें 1 चम्मच हम सरसों का तेल और डाल दिए ताकि फ़ोरन डाल सके। और इसमें सरसों डाल दिए हैं और फ़ोरन जब चटक जाए तब हम इसमें लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा है तो जल्दी भून जाएगा, आधा मिनट भी नहीं लगेगा इसको भूनने में। बस इसका रॉ स्मेल हटाना है। उसके बाद हरी मिर्च हम डाल देंगे। चाहे तो हम लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, पाउडर लाल मिर्च भी हम डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें हरी मिर्च का यूज़ की हूँ। और इसमें सरसों का पेस्ट भी डाल देते हैं ताकि सरसों और लहसुन का कच्चा स्मेल जो है वो चला जाए। तो 1 मिनट में ये भुन जाएगा सरसों का पेस्ट भी। बहुत जल्दी, सरसों लहसुन बहुत कम है इसलिए जल्दी भुन जाएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा हींग डाल देते हैं, 2 चुटकी हींग डाल देंगे। बस मिला लेंगे इसको। उसके बाद हम सूखे मसाले डालेंगे। हल्दी पाउडर डाल देंगे, काली मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर डाल देंगे। और थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड कर दे रहे हैं 2 चम्मच के करीब, ताकि मसाले जले ना, क्योंकि कम मसाले हैं तो जल्दी जल जाएंगे। तो जस्ट इसको मिलाना है बस। और ये भून गया है मसाले भी। अब हम इसमें फ्राई किए हुए आलू और करेला डाल देंगे। इसमें बहुत कम मसाले का यूज़ किए हैं, जस्ट टच करना और फ्लेवर देना है लहसुन और सरसों का, तो इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसमें नमक स्वाद के अनुसार हम डालेंगे और थोड़ा पानी डाल देते हैं ताकि मसाले इसमें चिपक जाए। इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे ढक देंगे, गैस का फ्लेम लो कर देंगे, 4 मिनट के लिए कम कर देंगे। उसके बाद हम 4 मिनट के बाद करेले को चेक करेंगे और ये बहुत अच्छा से हो गया है। और 1 मिनट के लिए इसको फ्लेम हाई कर देंगे और इसे भूनेंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है karela alloo ka bhujiya अगर इस स्टाइल में बनाएंगे तो। अब हम इसे सर्व करते हैं और ये karela alloo ka bhujiya बहुत ही अच्छा बना है और इसे हम रोटी चावल के साथ खा सकते हैं। और karela alloo ka bhujiya आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.